Hello everyone, welcome on my YouTube channel. इस वीडियो में हम ajcon global service limited company की डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। इस कंपनी की शेयर प्राइस इकतालीस रुपये अट्ठासी पैसा है और एक दिन में ऑलमोस्ट बीस परसेंट का अपर सर्किट देखने को मिल रहा है। पिछले पाँच दिन में तेईस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, एक महीनों में अड़तीस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, छः महीनों में बीस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, एक साल में साढ़े छः परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, पाँच सालों में सत्ताईस परसेंट के रिटर्न और मैक्सिमम रिटर्न्स की बात करें तो एक सौ छियालीस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न दिए हैं। बट यहाँ पे चार्ट पैटर्न आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा वोलेटिलिटीज में देखने को मिला है। यहाँ कंपनी के बिजनेस एंड फंडामेंटल्स की बात करें तो ये जो कंपनी है यहाँ पर ब्रोकिंग में वर्क कर रही है, जैसा कि BSE, NSE, cash and derivative segments में trading and terminate of the broking, यानी इस कंपनी का जो मेन बिजनेस है stock market में ट्रेडिंग करना है और अपना ब्रोकिंग बनाना है, ब्रोकरेज बनाना है। मार्केट कैपिटलाइजेशन 25 करोड़ का है, स्मॉल कैप की कंपनी है। स्टॉक का लो ट्वेंटी टू रुपीज़, स्टॉक का हाई फोर्टी फोर रुपीज़। यहाँ बात करें पी की 18.6 है, बुक वैल्यू थर्टी पॉइंट फाइव, थर्टी फाइव पॉइंट फाइव है, डिविडेंड यील्ड जीरो है, कंपनी कोई भी डिविडेंड नहीं दे रही है। फेस वैल्यू दस रुपए की है, intrinsic value twenty five rupees. Promoter holding sixty seven percent है और डेप्ट की बात करें तो 13 करोड़ का डेप्ट है। इसी के साथ साथ यहाँ बात करें quarter on quarter basis result की, तो आप देख सकते हो इस छोटी कंपनी का जो quarter on quarter basis result है पॉजिटिव है, बट यहाँ पे काफी कम ज्यादा प्रॉफिट हमें देखने को मिल रहा है, जैसा कि point two eight crore, point six zero crore, point four three crore, point two three crore. Year on year basis की बात करें तो ईयर ऑन ईयर बेसिस यहाँ पे प्रॉफिट ऑलमोस्ट सेम देखने को मिला और काफी अच्छा प्रॉफिट है, 1.56 करोड़, 2.18 करोड़ एंड 1.43 करोड़। रिजर्व्स की बात करें तो कंपनी के पास काफी अच्छा खासा रिजर्व्स भी है 15.6 करोड़ का। और यहाँ पे बोरिंग्स की बात करें तो काफी बोरिंग्स ज्यादा है 13.27 करोड़। इसी के साथ साथ यहाँ बात करें प्रमोटर होल्डिंग की, कंपनी के प्रमोटर्स के पास 67% के स्टेक्स हैं, डीआईएस के पास 0.85% के स्टेक्स है और बाकी पब्लिक होल्डिंग 31.67% देखने को मिल रही है। तो क्या इस कंपनी के शेयर को खरीदना चाहिए या अवॉइड करना चाहिए? जी दोस्तों, स्टॉक प्राइस काफ़ी कम है, इसलिए बहुत ज़्यादा क्वांटिटीज में ट्रेड ना करें या ज़्यादा शेयर बाई ना करें। अगर आप चाहते हो तो इस इस कंपनी में कुछ स्टॉक्स बाई कर सकते हो, क्योंकि कंपनी के यहाँ पे फंडामेंटल्स ठीक हमें देखने को मिल रहे हैं, बट बहुत ज़्यादा क्वांटिटीज में ट्रेड करना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा रिस्क ही होगा। इन्वेस्टमेंट करने से पहले फाइनेंशियल एडवाइजर से बात कर लें। थैंक यू दोस्तों।